हेलो दोस्तों, History Nut चैनल में आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो महाराजा कृष्ण कुमार सिंह जी के बारे में, जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले अपना राज्य गांधी जी को अर्पण किया था। कृष्ण कुमार सिंह जी का जन्म 19 मई 1912 को bhavnagar में हुआ था। वह थे महाराजा भाव सिंह जी द्वितीय के सबसे बड़े बेटे थे और उनके सिंहासन के उत्तराधिकारी थे। जब Krishnakumar sinhji ने अपने पिताजी की मृत्यु के बाद 1919 में bhavnagar की गद्दी पर बैठे, तब वे केवल सात वर्ष के थे। Krishnakumar sinhji ने अपने पिता और दादा के द्वारा शुरू किए गए सुधार कार्यों को आगे बढ़ाया, जैसे राज्य में कर संग्रह की व्यवस्था में सुधार, ग्राम पंचायतों का गठन करना, ऐसा प्रगतिशील शासन किया और वो एक प्रजा वत्सल महाराजा थे। उन्होंने 17 दिसंबर उन्नीस को अपना राज्य गांधी जी के चरणों में समर्पण कर दिया था। ऐसे ही।